नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने नया फ़ोन ले लिया है तो उसके अंदर सिक्योरिटी जो फीचर होते हैं उसको पूरी तरह से एक्टिवेट करना आपकी जिम्मेदारी होती है, ताकि आपका फ़ोन सेफ रहे और घर में या ऑफिस में या कहीं भी आपके जो फ़ोन है उससे कोई भी पर्सनल डेटा चोरी ना हो, या आपका फ़ोन कहीं गिर जाता है, चोरी हो जाता है तो भी उसमें से कोई भी पर्सनल डेटा ना निकल पाए। तो इसके लिए काफ़ी सारे फ़ोन मतलब तो इसके लिए जितने भी फ़ोन आते हैं सभी के अंदर सिक्योरिटी फीचर्स होता है। किसी में फिंगरप्रिंट लॉक होता है, अनलॉक होता है, किसी में face unlock भी होता है। तो जितना महंगा फ़ोन रहेगा, जितना प्रीमियम फ़ोन रहेगा, उसमें उतनी ज़्यादा सिक्योरिटी फीचर्स होते हैं। तो आज मैं बात करने वाला हूं Redmi Note 8 smartphone की, और ये जो फीचर्स हैं ये सभी फ़ोनों में एक जैसे ही हैं, यानी Redmi और MI के फ़ोनों में तो एक जैसे हैं क्योंकि सभी के अंदर Redmi का खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम जो पड़ा हुआ है MIUI 11, उसकी वजह से सभी सेम है। लेकिन आप सभी फ़ोनों में सेटिंग के अंदर जाके इस तरह की जितनी भी सिक्योरिटी फीचर हैं वो सब एक्टिवेट कर सकते हैं। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, वहां पर क्लिक करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबाएं। चलिए दोस्तों जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप कोई भी फोन हो, यहां पर Redmi Note 8 है, कोई भी फोन हो उसके सेटिंग में जाना है आपको। सेटिंग में जाने के बाद आप ये देख लीजिए सिक्योरिटी फीचर्स कहां पर हैं। तो यहां पर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी लिखा हुआ है। आपको पूरा इस स्वाइप करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं दिख जाएगा हर तरह के फोन में। तो यहां पर देखिए पासवर्ड है और फिंगरप्रिंट अनलॉक है क्योंकि इसमें ये सपोर्ट है, face unlock है, ठीक है, अनलॉक विथ ब्लूटूथ डिवाइस है। तो सबसे पहले पासवर्ड है जो सभी फोनों में होता है। तो यहां पर मैंने पैटर्न लॉक लगा रखा है। थोड़ा सा डिफिकल्ट पैटर्न लॉक हमेशा रखिए और सबसे अलग, ताकि कोई भी पहचान ना पाए। तो यहां मैंने पैटर्न लॉक पहले से लगा रखा है इसलिए मैंने इसको खोला है, और जिसके में नहीं लगा हुआ तुरंत ही ये वाली स्क्रीन आ जाएगी। यहां पर क्या है, अब मैं चाहता हूं कि जो भी मैंने पैटर्न लॉक लगाया है उसको बंद करना, तो यहां से मैं टर्न ऑफ कर सकता हूं। ओके दबाऊंगा तो टर्न ऑफ हो जाएगा। अब मैं चाहता हूं जो मैंने पैटर्न लॉक खोला था उसको आपने देखा कि विजिबल है। अगर आप चाहते हैं कि इस तरह से कोई देख ना पाए तो आप इसे क्लिक कर दीजिए, तो कोई भी उसको पूरे पैटर्न को ऐसे देख नहीं पाएगा। यहां पे चेंज लॉक स्क्रीन, तो यहां पर तीन तरह की लॉक होते हैं। पैटर्न लॉक सबसे ज्यादा फेमस है, सभी लोग इसका ज्यादातर इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद पिन होता है, इसके बाद पासवर्ड होता है। पिन में चार अंक डालने होते हैं, जैसे एटीएम में डालना होता है, मतलब एक एटीएम की तरह खुल जाएगा और वहां पर आपको चार अंक डालने होंगे। पासवर्ड में आप अपने हिसाब से आठ, दस, बारह अंकों का आराम से बना सकते हैं, जिसमें लेटर, आपका नाम हो, वो इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो तीनों अलग-अलग तरीके के हैं, लेकिन ये सबसे ज़्यादा फेमस है, इसलिए इसको लोग ज़्यादा यूज करते हैं। आप इसे भी कर सकते हैं, इसे भी कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट बनाना है अपने फ़ोन को तो पासवर्ड का यूज कीजिए। अब मान लीजिए, चलिए मैं दिखा देता हूं आपको एक करके, मैं पिन करके दिखा देता हूं आपको, ठीक है। चार अंक से सोलह अंक तक बना सकते हैं। ये मैंने डाल दिया one two three four, continue one two three four, okay. अब मेरा जो फोन है, अब मैं इसे लॉक करूंगा, दोबारा से अनलॉक करूंगा तो अब ये पिन वाला हो जाएगा। अब यहां पर दिए देखिए मुझे पिन डालनी पड़ेगी वन टू थ्री फोर, तो ये लॉक खुल गया। अब मुझे दोबारा से इसे चेंज करना है तो दोबारा से सेटिंग में जाना है, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, पासवर्ड में जाना है। पहले तो मैंने जो पासवर्ड डाल रखा है उसे डालना है, और यहां पर मैं चेंज करना चाहता हूं, मैं दोबारा से पैटर्न लॉक ही लगाना चाहता हूं। ये मैंने पैटर्न लॉक का जो कोड है वो फिट कर दिया, ये हो गया। दो बार करना पड़ेगा और ये हो जाएगा। इसके बाद आप फोन को लॉक करके अनलॉक करेंगे तो आपको ये चीज करनी पड़ेगी। अब ये देखिए आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि मैंने वो ओके जब किया था आपको बताया था। इसके बाद है फिंगरप्रिंट। फिंगरप्रिंट भी आजकल काफी ज्यादा सही है, लेकिन पूरी तरह से कारगर नहीं है मेरे हिसाब से तो, लेकिन फिर भी काफी लोग इस्तेमाल करते हैं इंस्टेंट अपने फोन को अनलॉक करने के लिए। तो ये जो मैंने पासवर्ड डाल रखा है पहले पैटर्न लॉक, उसे हटाऊंगा। और फिंगरप्रिंट से अगर आपने पैटर्न लॉक लगा रखा है, पासवर्ड लगा रखा है, तो भी आप एक झटके में अपने फोन को खोल सकते हैं एक टच में। तो ये fingerprint sensor होता है। अब ये देखिए यहां पर लिखा हुआ है कि आप अपने फिंगर को यहां पर लगाना है, अच्छी तरह से फिंगर को लगाना है, उस पर तेल नहीं लगा होना चाहिए, गंदगी नहीं लगा होनी चाहिए, पानी नहीं लगा होना चाहिए। अब मैं इस पर जैसे ही टच करूंगा तो ये स्कैन कर लेगा मेरे फिंगर को, और जब भी अब ये देखिए बता रहा है fingerprint sensor is dirty, please clean and try again. तो ये थोड़ा सा डर्टी है, इसको मैं थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूं। इसे तब तक करना है जब तक ये सारा नीला ना हो जाए, तब तक ये फिंगरप्रिंट नहीं लेगा। तो मैं दोबारा से कर लेता हूं। अब ये सक्सेसफुली मेरा फिंगरप्रिंट स्कैन हो गया। दो तीन बार लगाना है आपको कि पूरी तरह से वो फिल हो जाए। इसके बाद डन कर देना है।
और ये फिंगरप्रिंट हो गया। अगर मैं चाहता हूं कि मैं अकेले इस फोन को यूज करूं तो मेरा फिंगरप्रिंट है। अगर मैं चाहता हूं कि मेरा कोई दोस्त भी इस फोन को यूज करे अपने फिंगरप्रिंट से, तो मैं एक और फिंगरप्रिंट ऐड कर सकता हूं। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे फिंगरप्रिंट में जब जाएंगे तो एक फिंगरप्रिंट और भी आप ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, तो उसके फिंगरप्रिंट से उसका खुल जाएगा। मतलब फोन यही खुलेगा, लेकिन जब वो अपना फिंगरप्रिंट लगाएगा तो खुल जाएगा और आप लगाएंगे तो खुल जाएगा। यहां पर ये सारी चीजें हैं। दोस्तों ये फिंगरप्रिंट लग गया। अगर आप दूसरा ऐड करना चाहते हैं तो यहां पे एक और ऐड कर सकते हैं। और यहां पर तीन चीजें और दी हुई हैं। ये चीजें फिंगरप्रिंट से नहीं खुलती, लेकिन अगर आप इस पे क्लिक कर देंगे तो ये चीजें भी फिंगरप्रिंट जैसे ही लगाएंगे तो अनलॉक हो जाएंगी। इसके बाद आता है face unlock. Face unlock में क्या होता है कि आपका जो फेस है, देखिए फेस पूरी तरह से विजिबल होना चाहिए, दिखाई देना चाहिए। अंधेरे में मत इसको करिए, इसको आपको सही से उजाले में करना है। और ये जो गोला है इसमें आपका फेस आना चाहिए। अभी देखिए मेरा फेस यहां पे आ गया, जब तक ये स्कैन ना हो जाए। तो यहां पर मेरा फेस आ चुका है, इसको मैं डन कर रहा हूं। डन करने के बाद आपका जो, अगर आप इसे अभी देखिए मैं लॉक कर देता हूं, यहां पर ये देखिए आपको स्माइली बन के नजर आ रहा होगा, ये आपका फेस स्कैन करेगा तो ये खुल जाएगा। ये देखिए ये खुल चुका है बिना किसी पासवर्ड के। तो इस तरह से ये खुल जाएगा। इसके बाद अगर आपको ये सारे फीचर्स बंद करने हैं तो मैंने जैसे बताया face unlock में जब जाएंगे तो यहां से फिंगरप्रिंट वंस को डिलीट रिमूव कर सकते हैं। यहां से रिमूव कर दीजिए, ये रिमूव कर दिया मैंने। इसके बाद अगर face unlock को भी रिमूव करना है तो ये face unlock को डिलीट फेस डाटा कर दीजिए, ये भी रिमूव हो गया। यानी मैंने फिंगरप्रिंट और face unlock को हटा दिया। जब चाहें आप लगा सकते हैं, जब चाहें आप हटा सकते हैं। तो इस तरह से आपको करना है। और ये सभी फोनों में होता है। जब भी आप फोन खरीदें तो सबसे पहले ये वाली सेटिंग जरूर कर लें, क्योंकि आपका डेटा और आपकी प्राइवेसी और आजकल फोन में ही आपका बैंक अकाउंट होता है, सारी चीजें डिटेल होती हैं, तो कुछ चीजें गलत हाथों में ना पड़ जाएं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहां पर क्लिक करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको इस तरह की और भी लेटेस्ट वीडियो देखने को मिलती रहे हमेशा सबसे पहले। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।